Hello everyone, welcome to my channel CTET and KVS classes. आप सब कैसे हो? I hope आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे और इतने ठंड में अपना ख्याल रखते होंगे। ठीक है, रखना भी ज़रूरी है क्योंकि एग्ज़ाम का टाइम है ये। ठीक है, तो अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखिए ताकि एग्ज़ाम में कोई प्रॉब्लम ना आ सके। तो आज की जो क्लास होगी वो हमारी English Pedagogy की क्लास होगी। ठीक है, जिसमें हम बहुत ही इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट जो पॉइंट है जो जानना बहुत ज़रूरी होता है एग्ज़ाम में, इससे क्वेश्चन आ जाते हैं तो हमको इसके बारे में जो है वो जानना ज़रूरी है। ठीक है, तो वो क्या है, होमोग्राफ क्या होता है, ठीक है, homophoneme, homonym, polysemy, lexical word, functional word, sight word और हमारे Total phonemes जो होते हैं वो कितने होते हैं, ये सारे चीज़ को जानना है हमें। और साथ ही हमें मॉर्फीम के बारे में भी जानना है और सिंटैक्स के बारे में भी जानना है। जो मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो English Pedagogy में क्वेश्चन आ जाते हैं उसे जानते हैं। ठीक है, और हमारा जो phonemes होता है वो कितना होता है, ये क्वेश्चन जो होता है अक्सर एग्जाम में देखा जाता है कि Total phonemes कितने हैं। ठीक है, तो एक एक करके हम इसे समझते हैं। सबसे पहले जो है वो होमोग्राफ। चलिए, सबसे पहले जो था वो था होमोग्राफ। अब होमोग्राफ का मतलब पहले हम नाम से ही समझने की कोशिश करेंगे अच्छे से। ठीक है, नाम जहाँ देखिएगा होमोग्राफ, जो ग्राफ होता है वो हमारा आप सभी को पता है लिखने से संबंधित होता है। ग्राफ मतलब लिखने से संबंधित। ठीक है, ग्राफ में क्या करते हैं, लिखते हो ना, तो ग्राफ लिखने से संबंधित होगा, इतना याद रखिएगा। और होमो मतलब सेम, ठीक है, सेम यानी होमोग्राफ मतलब सेम लिखा जाता है। ठीक है, तो क्या होगा, जो लिखा सेम जाता है पर प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण अलग होता है। ठीक है, होमोग्राफ में क्या होगा, आपका लिखा सेम जाएगा, लिखेंगे सेम, लेकिन जो प्रोनाउंसिएशन होगा, जो उच्चारण आप लोग का होगा वो अलग होगा। जैसे लीड क्या हुआ इसमें और लेड, क्या अंतर है इसमें, दोनों सेम लिखा है, दोनों का स्पेलिंग सेम है, सेम लिखा गया है। ठीक है, लेकिन उच्चारण प्रोनाउंसिएशन जो आपका है वो अलग होगा। एक को आप क्या बोलेंगे, लीड बोलेंगे, जिस जिसका मतलब होगा करने वाला, और एक होता है लिखा सेम गया लीड, लेकिन इसका उच्चारण जो होगा वो लेड होगा। क्यों? लेड मतलब मेटल। ठीक है, दोनों का लिखावट सेम रहेगा, स्पेलिंग सेम रहेगी, लेकिन आप लोग का जो उच्चारण होगा वो अलग होगा। क्लियर है? अब बात आता है अब बात आता है कि इसमें क्या है, होमोग्राफ में आपका लिखने से संबंधित है, सेम लिखा जाता है, क्लियर है। अब होता है कि हमारा English Pedagogy है, पर हम ये हिंदी जो है हिंदी यूज़ कर रहे हैं, तो क्यों कर रहे हैं, हम टोटल इंग्लिश में नहीं पढ़ेंगे, क्योंकि अगर हम इंग्लिश में हर कुछ पढ़ना शुरू कर दे तो फिर हमारे समझ से बाहर हो जाएगी। और हमें यहाँ क्या करना है, हमें यहाँ पे समझना है क्या बोलना चाह रहा है वो हमको समझना है, ठीक है। तो ये आप लोग के समझने के लिए बेस्ट रहता है, इसलिए हिंदी इंग्लिश साथ लेके चलेंगे, ठीक है, ताकि समझ में आए। तो होमोग्राफ क्लियर है। होमो मतलब सेम होता है, ग्राफ जो लिखने से संबंधित होता है, जो लिखा सेम जाता है पर प्रोनाउंसिएशन यानी उच्चारण जो होता है वो अलग होता है, उसे हम कहते हैं होमोग्राफ। जैसे एक लिखा सेम गया लेकिन उच्चारण क्या हुआ, डिफरेंट हुआ हमारा, ठीक है। तो ये क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा होमोफोन। अब फोन से ही क्या पता चलता है, फोन मतलब क्या कहे थे हम लोगों ने पहले भी इस चीज़ के बारे में बात किया है। फोनिम जो होती है हमारी साउंड की स्मॉलेस्ट यूनिट होती है, ठीक है। सबसे छोटी इकाई साउंड की क्या होती है, हमारी फोनिम होती है। तो अब भाई यहाँ पे फोन आ गया। अब जब फोन आएगा तो क्या करते हैं हम लोग, फोन से सुनते हैं, ठीक है, यानी साउंड से रिलेटेड है। फोनिम क्या है हमारा, साउंड से रिलेटेड है, ठीक है। अब होमो का मतलब पहले भी बताया था, सेम यानी सेम, यानी कि साउंड जो होगा वो आपका इसमें सेम रहेगा, इसमें आपका लिखना जो रहेगा वो सेम था और इसमें आपका साउंड सेम होगा, ठीक है। तो देखिए साउंड यानी प्रोनाउंसिएशन या उच्चारण सेम रहेगा, यानी आपका जो प्रोनाउंसिएशन रहेगा, जो उच्चारण रहेगा वो सेम रहेगा, लेकिन मीनिंग एंड स्पेलिंग अलग होगा, ठीक है। लेकिन उसका मीनिंग और जो आप लिखेंगे स्पेलिंग वो डिफरेंट होगा, ठीक है। जैसे सन, सन, क्या हुआ इसमें, आपका उच्चारण जो था, जो प्रोनाउंसिएशन था सेम था, सन और सन उच्चारण सेम रहा, लेकिन क्या हुआ, मीनिंग और स्पेलिंग अलग है दोनों में। मीनिंग ये सन का बेटा होता है, ये सन जो हमारे सूर्य भगवान होते हैं वो सन, ठीक है। तो दोनों का क्या हो गया, स्पेलिंग अलग हो गया और मीनिंग भी अलग हो गया, ठीक है, लेकिन उच्चारण जो था वो सेम था। टू और टू ये दोनों उच्चारण सेम है लेकिन मीनिंग और स्पेलिंग दोनों में डिफरेंट है। क्लियर है? आगे देखते हैं।
चलिए नेक्स्ट हमारा है पोलीसेमी। अब पोलीसेमी क्या है? तो मल्टीपल मीनिंग, यानी जिसके मल्टीपल मीनिंग्स हो, यानी कि एक से ज़्यादा, दो या फिर दो से ज़्यादा, मतलब बहुत सारे जिसकी मीनिंग हो, ठीक है, वो हमारा होता है पोलीसेमी। नीचे दिया है जिसके दो या दो से अधिक मीनिंग हो पाए पोलीसेमी होगा, ठीक है, जिसके भी दो या दो से अधिक मीनिंग होगा वो हमारा पोलीसेमी होगा। ये उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, ये क्वेश्चन इतना नहीं पूछा जाता है, बाकी अदर इम्पोर्टेंट है, ठीक है। तो लेक्सिकल वर्ड, अब ये जो है ये इम्पोर्टेंट है, आप लोग का लेक्सिकल वर्ड है, साइट वर्ड है, फंक्शनल वर्ड है, ये सब इम्पोर्टेंट होते हैं, ठीक है। लेक्सिकल वर्ड क्या है? कंटेंट वर्ड भी कहते हैं। अब लेक्सिकल वर्ड को क्या कहते हैं? इसे कंटेंट वर्ड भी कहते हैं। तो अगर आप लोग के लेक्सिकल के जगह पे कंटेंट आ जाता है तो आप लोग मत सोचिएगा कि कंटेंट वर्ड हमने नहीं पढ़ा है, ठीक है। आपके लेक्सिकल वर्ड को ही कंटेंट वर्ड कहा जाता है। अब ये क्या है? जिसका अपने आप में स्वतंत्र मीनिंग हो। लेक्सिकल वर्ड क्या है? जिसका अपने आप में ही स्वतंत्र मीनिंग हो, किसी से वो जुड़ा नहीं हो, किसी ग्रुप में ना हो, वो अपने आप में स्वतंत्र हो। जैसे लव, लव क्या है? अपने आप में एक स्वतंत्र मीनिंग है, वो किसी से जुड़ा नहीं है। डॉग, इसमें हम क्या बोले? डॉग यानी स्वतंत्र है, प्रिंसिपल, ये सब क्या है? ये सिंगल मीनिंग है, ठीक है। इन सभी का मीनिंग जो होता है वो एक सिंगल है, यानी कि स्वतंत्र है। क्लियर है? नेक्स्ट देखते हैं फंक्शनल वर्ड। चलिए नेक्स्ट हमारा है फंक्शनल वर्ड। अब फंक्शनल वर्ड क्या है? ये ग्रामेटिकल, ग्रामेटिकल रिलेशन को दर्शाता है, यानी कि आपका जो ग्रामेटिक से रिलेटेड जो भी रिलेशन होता है वो उसको दर्शाता है, ठीक है, यानी ग्रामर से आपके रिलेटेड होता है। सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बनाते समय बीच में यूज होता है। अब इसका यूज कब होता है? हमारे फंक्शनल वर्ड का यूज कब होता है? जब आप सेंटेंस के स्ट्रक्चर को बनाते हैं। जैसे आपने कोई सेंटेंस बनाया, ठीक है, और उस सेंटेंस को बनाते समय जिस स्ट्रक्चर का यूज होता है, ठीक है, उसी के बीच में आपका फंक्शनल वर्ड यूज किया जाता है, ठीक है। जैसे सेंटेंस को आप बनाते हैं तो the, but, A, might, ये सारे कुछ कुछ वर्ड होते हैं जो आपको एक सेंटेंस के स्ट्रक्चर बनाते समय बीच में यूज करते हैं, ठीक है। तो ये सारे जो वर्ड होते हैं वो हमारे फंक्शनल वर्ड होते हैं, यानी कि सेंटेंस के स्ट्रक्चर बनाते समय जब भी जो वर्ड यूज किया जाता है बीच में उसके स्ट्रक्चर बनाने में, वो वर्ड हमारा फंक्शनल वर्ड होता है, ठीक है। एग्जाम्पल में बट, ए, माइट, ये सब आपका किसी भी सेंटेंस को बनाने में यूज किया जाता है, ठीक है। अब है साइट वर्ड। अब इससे नाम से समझ लीजिए, यानी कि हम जा रहे हैं और साइट से देखते देखते हमने उस वर्ड को पहचान लिया, ठीक है, जिसको एक नज़र में पहचान सके, यानी जिसको हम देखें और उस वर्ड को हम पहचान जाए, ठीक है। जिस वर्ड को देख के याद आ जाए बिना प्रैक्टिस के, जिस वर्ड को हम देखें और वो याद आ जाए हमें बिना किसी प्रैक्टिस किए हुए, ठीक है। जिस शब्द को बार बार देखे हो, जिसको देख के याद आ जाए। अब कोई वर्ड होता है ऐसा जिसको आपने पहले बार बार देखा होगा, ठीक है, अब वो क्या होता है, वो फिर बाद में जब हमें दिखता है एक नज़र में हमें वो याद आ जाता है, ठीक है। हमें उस समय उसके लिए प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं पड़ती है, वो देखते ही वो वर्ड हमें याद आ जाता है। जैसे गुड, ठीक है, प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं होती है आप लोग को, देखते ही याद आ जाता है गुड, अच्छा, ठीक है। आवर, ये सारे वर्ड जो होते हैं कुछ कुछ, इसमें आप लोग को प्रैक्टिस की ज़रूरत नहीं होती है, बस देखा और याद आ गया, ठीक है। तो समझ में आ गया साइड वर्ड, यानी कि साइड से गुजरे कोई वर्ड और देखे और हमें याद आ गया, उसमें हमने प्रैक्टिस नहीं किया, वो होता है हमारा साइड वर्ड। क्लियर है। नेक्स्ट है हमारा, चलिए नेक्स्ट है हमारा पोलिंड्रोम, ठीक है। अब ये क्या है, वो वर्ड जिसको कैसे भी लिखे सेम लिखाएगा, ठीक है। पोलिंड्रोम मतलब वो वर्ड जिसको कैसे भी लिखे वो सेम लिखाएगा, यानी कि उसको हम चाहे आगे से लिखे या फिर पीछे से लिखे, ठीक है, चाहे आगे से, आगे से या पीछे से, ठीक है, चाहे उसको हम आगे से लिखें या फिर पीछे से लिखें वो सेम लिखाएगा। क्लियर है। जैसे वाव, अब आप चाहे तो वाव को इधर से लिखिए या फिर आप इधर से लिखिए, लिखाना तो आपका सेम है वाव, ठीक है। डैड, अब डैड चाहे आप इधर से लिखना शुरू कीजिए या इधर से लिखना शुरू कीजिए, आपका लिखाएगा सेम डैड। मॉम इधर से लिखिए या फिर इधर से लिखिए, मतलब दोनों में से किसी साइड से भी आप लिखिए, लेकिन आपका लिखाएगा सेम। यानी मॉम अगर आप आगे से लिखते हो या फिर पीछे से लिखते हो, आपका लिखाएगा मॉम ही, यानी सेम वर्ड लिखाएगा। क्लियर है। वो होता है हमारा पोलिंड्रोम। इसको अच्छे से याद रखिएगा। पोलिंड्रोम मतलब चाहे हम इसको वर्ड को कैसे भी लिखे, आगे से लिखे पीछे से लिखे, वो हमारा सेम रहेगा वो वर्ड, ठीक है।
अब है नेक्स्ट आपका डिप्थोंगस। अब ये क्या है, डाई मतलब ही समझ लीजिएगा टू, ठीक है, टू यानी कि टू वोवेल साउंड, ठीक है, जहां पे आपका दो वोवेल साउंड हो, ठीक है। जैसे देख लीजिए, जब दो वोवेल साउंड एक साथ आए, आप कोई भी वर्ड लिखते हो, मान लीजिए कोई वर्ड लिख रहे हो, उसमें जब आप उसको पढ़ रहे हो, उच्चारण कर रहे हो, ठीक है, तो आपका जो वो वोवेल साउंड है, इसमें क्या बोल रहा है, साउंड, ठीक है, वोवेल साउंड यानी कि उच्चारण करते समय आपका वोवेल साउंड आना चाहिए, ठीक है। जब आपका दो वोवेल साउंड जो है वो एक साथ आएगा तब वो क्या हो जाएगा, डिप्थोंगस हो जाएगा आप लोग का। क्लियर है। नेक्स्ट, वोवेल साथ हो या ना हो पर साउंड दो वोवेल का आए, ठीक है। अब आप लोग का इसमें वोवेल चाहे साथ हो या ना हो, यानी दो वोवेल जो होते हैं, दो वोवेल जो है वो साथ हो या फिर ना हो, ठीक है, अगर वो साथ रहता है, दो वोवेल अगर साथ रहता है तो भी वो डिप्थोंगस होगा, और अगर दो वोवेल साथ नहीं हो लेकिन उच्चारण जो है वो हमारे दो वोवेल का हो, तब वो भी हमारा क्या होगा, डिप्थोंगस, ठीक है। जैसे देख लीजिए, अब ऑयल, ऑयल इसमें क्या है हमारा, ये दो वोवेल है, हमारा दो वोवेल आ गया है, ठीक है, तब कोई बात नहीं, चाहे तो आपका दो वोवेल आए या फिर ना आए, आपका वो होगा डिप्थोंगस, बस उच्चारण होना चाहिए। तो इसमें क्या हो गया, हमारा उच्चारण भी हो गया और दो वोवेल भी हमारा साथ हो गया, तो ये हो गया हमारा डिप्थोंगस। अब इसमें क्या है, अब भाई ये तो हमारा दो वोवेल नहीं है, लेकिन उच्चारण क्या है हमारा, दो वोवेल का है। इसमें दो वोवेल नहीं है लेकिन हमारा उच्चारण जो है वो दो वोवेल का है, तो ये भी हमारा होगा डिप्थोंगस, ठीक है। क्लियर है यहाँ तक। चलिए अब आगे हम देख लेते हैं हमारा phonemes जो होते हैं, यानी साउंड की जो सबसे छोटी इकाई है, स्मॉलेस्ट यूनिट जो है वो कितने होते हैं, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं फोनीम। फोनीम यानी कि जो हमारी फ़ोन से रिलेटेड, यानी कि साउंड से रिलेटेड। फ़ोन का मतलब ही यानी कि साउंड, यानी हम फ़ोन अगर कान में लगाते हैं तो क्या हमें सुनने को मिलता है, एक साउंड सुनने को मिलता है, दूसरों की आवाज़, ठीक है। तो फोनीम का जब भी फोनीम आ जाए तो आप उसको फ़ोन से रिलेट कीजिएगा और समझ लीजिएगा साउंड, ठीक है। तो फोनीम हमारी क्या है, स्मॉलेस्ट यूनिट है किसकी, साउंड की।
साउंड की सबसे छोटी इकाई जो है वो है हमारी फोनीम, ठीक है। अब Total phonemes कितने होते हैं, ये क्वेश्चन अक्सर एग्जाम में देखा गया है। Total phonemes कितने होते हैं, तो जो हमारे जो Total phonemes है वो 44 है, ठीक है। 44 phonemes हमारे हैं, क्लियर। अब इसमें वोवेल और कॉन्सोनेंट कितना है, ठीक है, तो हमारा जो इसमें वोवेल होगा, जो वोवेल के साउंड होंगे वो कितने होंगे, वो 20 होंगे, यानी 20 वोवेल होंगे। अब आप लोग के दिमाग में आएगा कि वोवेल 20 कैसे होंगे, वोवेल तो हमारे 5 है, तो यहाँ वोवेल का बात नहीं हो रहा, वोवेल साउंड, यहाँ वोवेल साउंड का बात हो रहा है, ठीक है। यहाँ पे क्या बात हो रहा है, हमारे वोवेल साउंड का बात हो रहा है। तो, तो जो टोटल वोवेल के साउंड है वो हमारे 20 है, और जो कॉन्सोनेंट के साउंड है वो कितने हैं, वो 24 है, यानी 24 है, ठीक है। तो टोटल जो हमारा phonemes होगा वो हो जाएगा 44। क्लियर है। वोवेल हमारे वोवेल साउंड होंगे 20 और कॉन्सोनेंट साउंड जो होंगे वो होंगे हमारे 24, 24, और Total phonemes जो हो जाएगा हमारा, फोनीम जो हमारी साउंड की स्मॉलेस्ट यूनिट है, यानी Total phonemes हमारा 44 हो जाएगा। क्लियर है। तो अपने वोवेल भी कितने होंगे, वोवेल साउंड और कॉन्सोनेंट साउंड, और कॉन्सोनेंट साउंड जो है कितने होंगे ये याद रखना है, और टोटल फो-, phonemes जो है उसे भी याद रखना है। नेक्स्ट हमारा है मॉर्फीम, ठीक है। मॉर्फीम क्या है, smallest meaningful unit in a language, ठीक है, यह अर्थ की सबसे छोटी इकाई है। अर्थ की सबसे छोटी इकाई क्या होगी, मॉर्फीम। मॉर्फीम हमारे अर्थ की सबसे छोटी इकाई है, smallest meaningful unit in a language. Clear है। चलिए आगे देखते हैं। चलिए सिंटैक्स। अब हमारा सिंटैक्स क्या है, यानी वाक्य विन्यास। सिंपल तरीके से याद रखिएगा, हमारा जो सिंटैक्स होगा वो स्ट्रक्चर से रिलेटेड होगा, ठीक है। वो क्या होगा, स्ट्रक्चर से रिलेटेड होगा, यानी कि आपका ग्रामेटिकली ठीक रहेगा, जो भी आप सेंटेंस लिखते हैं वो आपका सही हो, ठीक है। स्ट्रक्चर से रिलेटेड यानी सिंटैक्स, एस से स्ट्रक्चर और एस से सिंटैक्स, यानी हमारे स्ट्रक्चर से रिलेटेड होगा हमारा सिंटैक्स। जहाँ स्ट्रक्चर की बात आती है तो याद रखिएगा वो सिंटैक्स है, ठीक है। अब है सिमेंटिक्स। अब सिमेंटिक्स क्या है, the study of meaning of word and phrases. क्या मतलब स्टडी के, हमारी मीनिंग की जो स्टडी होती है, यानी सबसे सब कुछ छोड़िए, आपको याद रखना है, ठीक है। सिंपल तरीका, मीनिंग के स्टडी को सिमेंटिक्स कहते हैं, ठीक है।
आपसे सेमेंटिक्स पूछता है तो मीनिंग का स्टडी, जिसमें मीनिंग का स्टडी किया जाए, ठीक है, meaning of word and phrases, meaning का स्टडी हो, वो हमारा क्या होता है, सिमेंटिक्स होता है। क्लियर है? अब फोनिम जो होगा वो हमारे फोन से रिलेटेड होगा, यानी कि साउंड से रिलेटेड होगा। और आप लोग का जो मॉर्फिम होगा वो किससे रिलेटेड होता, रिलेटेड होता है, मॉर्फिम स्मॉलेस्ट मीनिंगफुल कॉम्बिनेशन, ठीक है, मीनिंग की सबसे स्मॉलेस्ट यूनिट, ठीक है। अब हमारा सिंटैक्स जो होगा वो स्ट्रक्चर से रिलेटेड होगा, ठीक है। एक एक पॉइंट को पकड़ के रखिए कि याद एग्जाम हॉल में जब हमें दिखे तो वो हम सही करके आ पाए। एक एक पॉइंट पकड़ना है। सिंटैक्स स्ट्रक्चर से रिलेटेड होगा। सिमेंटिक्स जो होगा वो हमारा मीनिंग के स्टडी को, जो मीनिंग होता है किसी सेंटेंस के, उसके स्टडी को सिमेंटिक्स कहेंगे, ठीक है। यहाँ तक क्लियर है? कोई प्रॉब्लम? अगर कोई भी दिक्कत आ रही हो समझने में या फिर इस तरीके में समझाने के, तो कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। और चलिए ऐसे ही क्लास होते रहेगा। फिलहाल आज के लिए इतना ही। तो वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you.